Hello and welcome to 54th episode of low back pain series. I am Dr. Varun Wasil और आज हम इस video में बात करेंगे x ray और MRI for low back pain. अब जो भी low back pain का पेशेंट होता है या sciatica का या Disc bulge का पेशेंट होता है, उसकी सबसे बड़ी कंफ्यूजन यही होती है कि उसको x ray करवाना चाहिए या MRI करवाना चाहिए, क्योंकि पेशेंट को ये नहीं पता कि x ray में क्या फाइंडिंग्स आएंगी और MRI में क्या आएंगी। तो जब भी डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो सीधा या तो MRI कह दे, कह देते हैं कि MRI करवा के आइए। अब मैं आपको इसी video में यही क्लियर करूंगा कि आपको x ray कब करवाना है और उसमें क्या-क्या फाइंडिंग्स आती हैं और MRI में क्या-क्या फाइंडिंग्स आती हैं और हमें MRI कब करवानी चाहिए, क्योंकि MRI है तो डिटेल टेस्ट, बस कॉस्टली भी है, तो इसलिए पेशेंट कई बार इग्नोर भी करता है और कई पेशेंट उसको बियर नहीं कर पाते। मतलब MRI इतना आ, उसको कहते हैं कि डेंजरस टेस्ट भी है, क्योंकि आ, लोग पेशेंट कहते हैं कि बड़ी घबराहट भी होती है, आवाज़ें भी आती है, तो थोड़ा डिफ़िकल्ट टेस्ट है मनी वाइज भी, और वैसे पेशेंट को जब क्लोज MRI में करवाना पड़ता है तो उसके लिए डिफ़िकल्ट भी होता है। तो मैं आपको यही बताऊंगा कि हमें x ray कब करवा लेना चाहिए और उसमें क्या-क्या हमें चीज़ें दिख जाएंगी, और MRI कब करवाना चाहिए और उसमें क्या-क्या दिख, चीज़ें दिख जाएंगी। इससे आपको क्लियर हो जाएगा कि x ray कब करवाऊँ कि MRI करवाऊँ, क्योंकि बहुत सारे पेशेंट ने पूछा है कि जब भी हमें बैक पेन होती है या हमें लग रहा है कि हमें रेडिएटिंग पेन लेग में जा रही है तो हमें कौन सा टेस्ट करवाना चाहिए, x ray करवा लें कि MRI करवा लें। तो आपको मैं ये क्लियर करूंगा, तो इस video को लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो चलिए चलते हैं सबसे पहले हम x ray की तरफ। x ray भी हम Lumbar Spine का करवाते हैं, एपी व्यू और लेटरल व्यू। पर लेटरल व्यू जो होता है वो ज़्यादा देखने वाला होता है, इसलिए मैं आपको समझा देता हूँ। अब देखिए लेटरल व्यू, ये सेम पेशेंट का MRI भी होगा, पर मैं x ray पहले बता रहा हूँ। अब देखिए ये हमें देख लिया वर्टिब्रल बॉडीज़, ये मैंने आपको x ray में पहले भी समझाया, इसमें मैं आपको चीज़ें बता देता हूँ। अब इसमें हमें क्या दिख सकता है, ये देखिए ये डीजनरेशन है, ये ऑस्टियोफाइट्स बने हुए हैं इंटीरियर वर्टिब्रल बॉडी पे, ये इंटीरियर साइड पे बने हुए हैं, ये इंटीरियर है पोस्टीरियर है पीछे वाला। तो ये सारी हमें ये फेसेट जॉइंट्स दिख रहे हैं, ये हमारा S1 हो गया, ये L5 हो गया। अब L5 S1 में ये जो ये बीच में जो स्पेस होती है ये होती है डिस्क स्पेसेस। अब हमें क्या होता है, जब x ray देख के पेशेंट को बोला जाता है कि आपको Disc bulge हो गया, तो ये गलत टर्म होती है, क्योंकि x ray देख के हम ये नहीं बता सकते कि Disc bulge हो गया, क्योंकि x ray में ये जो है सिर्फ हम स्पेस देख पाते हैं। तो जब ये स्पेस कम हो जाती है तो हम एज्यूम करते हैं कि या तो ये डीजनरेशन होगी, और अगर यंग पेशेंट है तो हम उसको बोलते थे कि आपका Disc bulge हो गया। तो इस तरह से ये चीज़ें जो डिस्क होती है, ये सॉफ्ट टिश्यूज़ होते हैं, जैसे स्पाइनल कॉर्ड हो गई, डिस्क हो गई, या बाकी हमारा फेसेट जॉइंट प्रॉपरली देखना है, तो वो हमें दिखता है MRI में। एक्सरे में हम क्या देख सकते हैं कि पेशेंट को लिस्थेसिस, एंटीरोलिस्थेसिस या स्पॉन्डिलोलिस्थेसिस तो नहीं, लिस्थेसिस का मतलब होता है L4 L5 या L5 S1 वाला एक वर्टिब्रा जो होता है वो, जैसे मान लीजिए L5 S1 listhesis बोला जाता है, तो उसमें क्या होता है ये वर्टिब्रा आगे की ओर आ जाता है, तो वो हम एक्सरे में देख सकते हैं, वो भी लेटरल व्यू में देख सकते हैं। हम जैसे ये डीजनरेशन है, ये साफ साफ दिखाई दे रही है, ऑस्टियोफाइट्स दिखाई दे रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें हम एक्सरे में देख सकते हैं। डिस्क स्पेसिक्स देख सकते हैं। तो अब ये डिस्क स्पेस जब कम होती है तो यहाँ तो डीजनरेशन की वजह से भी हो सकती है या Disc bulge की वजह से भी हो सकती है। तो क्लियर कट जो चीज़ें हैं, हाँ इसमें हम स्कोलियोसिस भी देख सकते हैं, वो एपी व्यू में होता है कि हमारा जो बॉडी है हमारा एपी व्यू में दिखाई देता है कि वो शिफ्ट तो नहीं हुआ हुआ किसी एक साइड पे। और दूसरा यहाँ पे हम पार्स इंटर आर्टिकुलर इसका डिफेक्ट देख सकते हैं, क्योंकि वो आपको पता है कि जब वो वर्टिब्रा आगे को निकल आता है। बाकी हम एक्सरेज में फ्रैक्चर्स देख सकते हैं। तो इस तरह की चीज़ें जो होती हैं जो बोनी, क्योंकि एक्सरे जो होता है वो सिर्फ बोनी पार्ट दिखाता है, वो सॉफ्ट टिश्यू पार्ट नहीं दिखाता, तो वो सिर्फ शेडोज दिखा रहा है Disc bulge अपना डिस्क की भी। तो इसलिए हमने ये ध्यान रखना है कि जब भी आपको बोला जाता है एक्सरे करवाने के लिए तो उसमें काफ़ी चीज़ें लिमिटेड होती हैं। तो ये तो ये आ जाता है हमारा MRI, जो कि सैजिटल व्यू, जिसको हम लेटरल व्यू भी बोलते हैं। तो इसमें अब देखिए MRI में आपको ये आपको सारी एपिड्यूरल स्पेस भी दिख रही है और स्पाइनल कॉर्ड भी दिख रही है, ये नर्व्स आ रही भी दिख रही हैं, और साथ साथ ये हमारी नर्व्स हैं जो यहाँ से आ रही हैं, और साथ में आपको वर्टिब्रल बॉडी। अब इसमें देखिए पूरी पूरी डिस्क आपको दिख रही है। तो जब इसमें ये डिस्क जो है वो पूरी ब्लैक हो चुकी है तो इससे पता लग जाता है कि हमें डीजनरेशन हो रही है, और बाकी जगह ग्रेइश वाइट है तो थोड़ा थोड़ा वाटर उसमें है। अब वो सेम पेशेंट की है ये जिसका हमने एक्सरे देखा था। तो इसमें अब देखिए आपको सारी चीज़ें क्लियर हो रही हैं। इसमें सॉफ्ट टिश्यूज़ भी दिख रहे हैं, बाकी लिगामेंट ऑफ फ्लेवम भी दिख रहा है, और अब आपको मैं एक्सियल व्यू भी अभी दिखाऊंगा। तो ये सारी चीज़ें अब हम इसमें जब भी Disc bulge की बात करते हैं तो रेडियोलॉजिस्ट भी आपको पता है जब वो लिखते हैं तो वो एक्सरे में कभी नहीं लिखते कि Disc bulge हुआ है, वो एक्सरे में हमेशा डिस्क स्पेस रिड्यूस लिखेंगे क्योंकि उनको रिड्यूस स्पेस दिखती है। अब देखिए ये सारा इसमें मेंशन किया हुआ है D twelve L one L one two three four five S one, तो एल फाइव एस वन। अब यहाँ पे आपको ये स्पेस दिख रही है, यहाँ Disc bulge दिख रहा है और ये नर्व्स दिख रही हैं। तो ये सारे जो सॉफ्ट टिश्यूज़ आते हैं, तो जिसको भी नर्व कंप्रेशन के साइंस हो रहे हैं या उसका पेन ठीक नहीं हो रहा है तो उसको हम ज़रूर कहेंगे कि MRI की तरफ जा सकता है। तो अभी आ जाता है एक्सियल व्यू। अब एक्सियल व्यू में आपको देखिए ये सामने से दिख रहा है, ये हमारा L फाइव एस वन वाला स्पेस है, ये एल थ्री एल फोर है, तो ये है एल फाइव एस वन वाला जहाँ पे हमें Disc bulge दिख रहा था। तो यहाँ से हमें पता लग जाता है कि इधर को Disc bulge निकला है, लेफ्ट राइट एक पता आपको लग जाएगा। तो यहाँ से हमें इसकी लेटरल रिसेस स्टेनोसिस का भी पता लग जाता है। ये हमारा एपी कैनाल है जहाँ से हमें पता लग जाता है कि स्टेनोसिस तो नहीं हो रहा पेशेंट को। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं नर्व्स के राउंड, ये सारी नर्व्स हैं, देखिए ये सारा नर्व्स का गुच्छा है।
और यहाँ पे ये एपी डायमीटर, तो ये सारी चीज़ें हमें पता लग जाती हैं कि नाल स्टेनोसिस है या लिगामेंटम फ्लेवम हाइपरट्रॉफी है या Disc bulge है। कोई भी सॉफ्ट टिश्यू इंजरी पता करनी है तो हमें इसके लिए MRI ही करवानी पड़ती है। तो जो एक्सरे होता है वो आपकी सिर्फ बोन्स को दिखाता है और जो MRI होती है वो सॉफ्ट टिश्यूज़ को दिखाती है, थोड़ा डीप जाती है। तो इसलिए आपको मैं प्रॉब्लम्स के नाम बताता हूँ। एक्सरे में हमें दिख सकता है स्पॉन्डिलोलिस्थेसिस दिख सकता है, एंटीरोलिस्थेसिस हो गया, स्ट्रेटनिंग ऑफ लंबर स्पाइन हो गया, ये हमें दिख सकता है। और एक्सरे में हमें एपी और लेटरल व्यू करवाने पड़ते हैं। तो MRI जो है वो तो सारा का सारा एक्सियल और सजाइटल व्यू हमें सारा दिखाता है और डिफरेंट डिफरेंट एंगल से दिखाता है। और <clears throat> डेप्थ में जाना है, स्टेनोसिस को देखना है, नर्व कंप्रेशन को देखना है, sciatica किस वजह से हो रहा है, L four L five L five S one disc bulge है, कोई ट्यूमर है, कोई भी चीज़ है जो हमें रेफर्ड पेन दे रही है या हमें रेडिएटिंग पेन दे रही है, तो उसके लिए, और resting pain, specially resting pain जब होता है, कोई कैंसरस सब्सटेंस तो नहीं है, वो सारी चीज़ें हमें MRI में क्लियर होती है। क्योंकि एक्सरे में सिर्फ शेडोज़ आ सकती हैं और वो सिर्फ बोनी चेंजेस को दिखा सकते हैं। तो फ्रैक्चर्स के लिए एक्सरे करना, या कंप्रेस फ्रैक्चर हो जाता है, किसी कोई कोई जर्क लगा है, या आपको मैं बताता हूँ जैसे मान लीजिए कोई गिर गया है या फिर उसको कोई मसल स्पाज्म हो गया है, तो वो सारी चीज़ें एक्चुअली स्पाज्म भी जो है वो मस्कुलर स्पाज्म होता है, वो बोल दिया जाता है एक्सरे देख के कि आपको मसल स्पाज्म हो गया, पर एक्सरे में सिर्फ उसको स्ट्रेटनिंग ऑफ स्पाइन दिखेगी, उसके राउंड जो मसल्स हैं वो आपको टाइटनेस जो है वो तो आपको प, प, फील तभी होगी जब पेशेंट अपने सिम्टम्स बताएगा। तो काफ़ी चीज़ें हैं जो सिर्फ सिम्टम्स देख के हम पता कर सकते हैं। तो कई बार क्या होता है, अब देख लीजिए कितने सारे पेशेंट्स होते हैं जिन्होंने MRI x ray कुछ नहीं करवाया, फिर भी उनका डायग्नोज होता है उनके सिम्टम्स के बेस पे। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये हमें देखनी पड़ती हैं, चाहे आप एक्सरे करवा लीजिए चाहे MRI करवा लीजिए, पर आपके सिम्टम्स जो हैं वो आपको हमेशा आपकी प्रेजेंट कंडीशन आपके आपके बारे में बताएंगे। क्योंकि आपको मैंने बताया जैसे MRI में Disc bulge है, अब वो Disc bulge कब का पड़ा है ये किसी को नहीं पता। तो आपको अगर एक्यूट सिम्टम्स आ रहे हैं तो वो एक्यूट Disc bulge होगा, और अगर आपका Disc bulge पुराना पड़ा है तो वो MRI तो उसको शो करेगी करेगी, पर उसको उसकी वजह से आपको प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे MRI कई बार कंफ्यूज भी कर देती है। तो कन्फ्यूज़न से बचने के लिए हमेशा अपने सिम्टम्स के बारे में ज़रूर डॉक्टर को बताइए। वो मैंने आपको वीडियो बताया बनाया भी हुआ है कि जब भी बैक पेन के बारे में कंसल्ट करना है तो किस तरह से करना है। I hope अब आपको क्लियर हो गया होगा कि हमें MRI और एक्सरे में क्या-क्या चीज़ें दिखती हैं और हमें कब कब ये चीज़ करवानी चाहिए। फिर भी अगर आपको डिटेल्ड आपको नॉलेज चाहिए तो मेरा एक्सरे पे भी वीडियो पूरा बना हुआ है और MRI पे भी बना हुआ है, उसके मैं लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो आप जाके देख सकते हैं। और अपने डॉक्टर की जो सलाह है वो एडवाइज़र वो ज़रूर लें, उसको जो ठीक लगता है वो आप ज़रूर करवाइए। और क्योंकि वो आपका ट्रीटमेंट कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि उन्होंने क्या चीज़ मांगी है, तो आप उनको ज़रूर वो जो टेस्ट उन्होंने बोला वो ज़रूर करवाइए। पर आपको इतनी नॉलेज अब हो जाएगी कि आपको पता लग जाएगा कि डिस्क की चीज़ें कहाँ पे आती हैं, या स्टेनोसिस किस में दिख सकता है, या सिर्फ जो लिस्थेसिस है वो एक्सरे में भी दिख सकता है, तो MRI क्यों करवाएं। तो इसलिए आपको ये पूरी नॉलेज अब हो गई होगी। तो ये वीडियो आपके लिए भी बहुत हेल्पफुल रहेगा। और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, क्योंकि जब आप शेयर करेंगे तो लोगों को भी ये नॉलेज बढ़ेगी आपके रिलेटिव्स हैं, फ्रेंड्स हैं, सबको शेयर कीजिए जिनको भी पता लगेगा। और मुझसे वन टू वन कंसल्ट करने के लिए नीचे लिखे नंबर पे जाके आप अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हो। उसकी छोटी सी फ़ीस होती है, उसको पे करके आप मुझसे वन टू वन कंसल्ट कर सकते हैं। और Wedge Pillow का ऑर्डर देने के लिए भी नीचे लिखे नंबर पे जाके आप उसको ऑर्डर कर सकते हैं। Multipurpose back support pillow इसका नाम है और ये परफेक्ट सपोर्ट, ये आप इसके नीचे जाके इस नंबर पे जाके उसको ऑर्डर कर सकते हैं। और हमारी Website Sukoon W W W dot Sukoon physical therapy dot com पर आप जाके विजिट कर सकते हैं सारे प्रोडक्ट्स के बारे में। तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बाकी low back pain सीरीज़ को देखने के लिए हमारी प्लेलिस्ट का भी मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ जाके आप देख सकते हैं। Have a nice day, take care of yourself.